अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करूंगी potato ball बनाने की recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। तो शाम की हल्की फुल्की भूख हो और कुछ मज़ेदार खाने का मूड हो तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। potato ball बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। तो हमने यहाँ पे लिया है तीन medium size के उबले और मैश किए हुए आलू और फोर tbsp हमने लिया है धनिया की पत्ती कट की हुई और एक छोटी साइज़ की प्याज हमने बारीक कट करके लिया है। हाफ टी स्पून हमने लिया है chat masala powder और वन एट टी स्पून हमने लिया है काली मिर्च का पाउडर। नमक लिया है हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग और दो हमने लिया है हरी मिर्च और वन फोर टी स्पून हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर। डिप और कोट करने के लिए हमने यहाँ पे कुछ चीज़ें लिया है, जिसमें सिक्स tbsp हमने लिया है मैदा और हमने यहाँ पे लिया है ब्रेड क्रम। हमने चार ब्रेड को मिक्सर जार में डाल करके उसका क्रम तैयार कर लिया है और एक हमने लिया है अंडा बीट करके। तो हमने जो भी इंग्रेडिएंट लिया था वो सब हम आलू में सबसे पहले डाल देंगे। तो इसमें हम डाल देंगे प्याज और chat masala powder, डाल देंगे हरी मिर्च, काली मिर्च का पाउडर और इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक डाल देंगे और इसमें हम डाल देंगे धनिया की पत्ती। तो हमने यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। तो हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। तो अब हम बनाएंगे potato ball. तो potato ball हमें जितना बड़ा बनाना है आपको, आप उस हिसाब से ले लें और इस तरह से करते हुए इसे बॉल का शेप देंगे हम। तो ये देखिए हमारा एक potato ball बन करके तैयार हो गया है। इसी तरह से हम बाकी का भी potato ball बना करके तैयार कर लेंगे। तो हमने सारे potato ball बना करके तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे डिप करेंगे और कोट करेंगे। तो सबसे पहले हम potato ball को लेंगे, इसे हम मैदे में अच्छी तरह से इस तरह से कोट करेंगे। मैदे से कोट करने के बाद हम इसे डाल देंगे अंडे में। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप अंडे की जगह कॉर्नफ्लोर और उसमें पानी डाल करके उसका घोल तैयार कर सकते हैं, उसमें डाल सकते हैं। तो इसे डिप करने के बाद हम इसे डाल देंगे ब्रेड क्रम में और ब्रेड क्रम से इसे हम अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे तैयार कर लिया। इसी तरह बाकी का भी कर लेंगे। और अब हम फ्राई करेंगे potato ball को। तो यहाँ पे हमने ऑयल लिया है, ऑयल गर्म है तो इसमें हम डाल देंगे potato ball को। और potato ball हर साइड से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे और फ्लेम को लो रखेंगे।
तो एक साइड से ये गोल्डन ब्राउन हो गया है तो हम इसे पलट रहे हैं और दूसरे साइड से भी हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। हमने फ्लेम इसलिए लो रखा है क्योंकि हमने ब्रेड क्रम से इसे कोट किया था और ब्रेड जल जाएगी, इसलिए फ्लेम लो रखना है। तो ये हर साइड से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है, क्रिस्प हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ये आप देख सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी लग रहा है।
तो।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।